जबसे UTI ने ये वाला सर्विस बंद किया है, कूपन सिस्टम, लोग काफी परिसान है, कूपन कहां से ले, पैयन करिश से अपलाई कि रहे, इस विडिव में आपको complete प्रोस्ट पताएंगे, साथ में अगर आप तुनिला करोगे ये वाला वेबसाइट, अभी जो UTI ने नया लांच किया है, और ये पुराना वाला वेबसाइट, तो ये पुराना वाला से कई बेहतर है, ये नया वाला जिसमें balance system किया गया है, अभी क्या होता है, कूपन नहीं खरिदना पड़ता है, आपको balance aid करना पड़ता है, balance instant aid होगा, साथ में ID भी instant create होगा, तो चलिए पुरा से आप pen apply नहीं कर सकते हो, तो इसलिए पुराजर हम भी close करते है, अभी नया वाला पंसर में बात करते है, तो नया वाला पंसर ने यूटिया में क्या किया है, यह पर balance aid करना पड़ता है, तो balance आप instant aid कर सकते हो, किसी को भी contact करने की जोरुरत नहीं पड़ता हो, किसी को भी इसलिए आपको आजाना है इस वाले website में इसका लिंक आपको description box में दे दिया जाएगा, यहाँ पर आपको रेइस्टर्ट करना पड़ेगा, यहाँ पर जैसे रेइस्टर्ट कर रहे होई, यह वाला ID आपका create हो जाएगा, तो चलिए वो केसा रहेगा process, वो step by step समझते है, सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है, create account में जाना है, create account में जैसे आओगी यहाँ पर आपका full name, address, pin code, mobile number, email ID, state, आपका company नाम मतलब swap name, और अधार number, यहाँ पर देखिए, NHDL का भी service live है, आप NHDL से भी आपका pen apply कर सकते हो, यहाँ पर आपका merge, आप UTI से करना चाते हो, तो UTI से भी कर सकते हो, यहाँ पर pen number डालोगे, ID सेलेट करोगे, retailer, distributor, super distributor, और अगर आपको white level लेना है, तो contact कर सकते हो, contact number आपको website में मिल जाए रहा, तो retailer सेलेट करेंगे, यहाँ पर paytm सेलेट करेंगे, payment के लिए, यहाँ पर 19 पर payment करना पड़ता है, new ID के लिए, अगर आ में पूरा details भार चुगा हूँ, याद रखो कि यहाँ पर एक mobile number, मतलब एक number से एक ही ID बनेगा, अगर आप एक ही mobile number दोबरा यूज़ करना चाहोगे, तो नहीं होगा, ठीक है, मतलब unique mobile number चाहिए, पे में क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको payment gateway में ले जाएगा, यहाँ पर आ यहाँ पर देखो यह payment, यह payment हो चुका है, success, अभी redirect करेगा आपको, यहाँ पर एक OK का option है, आप OK में क्लिक करोगे, OK में जिसी क्लिक करोगे, यह direct login हो जाएगा, आप सुम्झागे मेरा ID or password क्या है, ID password मुझे पता ही नहीं चला, यहाँ पर देखो यह direct login हो चुका है, लेकि यहाँ पर आपको mail नहीं देखने को मिलता है, तो आप इस पैम फाइल में जाकर भी देख सकते हो, यह दिखिए यहाँ रिप्लेक से आया है, यह पर देखो आपका नाम है, आपका ID, user ID हो गया, और यह आपका password हो गया, ठीक है न, तो यह आपका user ID हो पासपर्ट, यहाँ आपको login करना है, कहा login करना है, honeypen.com में, ठीक है, जो URL आपको description box में दिए, login करने के बाद आपको आजाना है, देखिए जो भी service aid चलाना चाहते हो, चला सकते हो, जैसे aid money का option है, इनिस्टेंट EKYC पैन है, इनिस्टेंट ही साइन पैन है, इनिस्टेंट ही साइन है, file update हो चुका है, फिर से हम आएंगे, यहाँ पर देखे, UTI service में, तो यहाँ पर यह बता कि रखा है कि आप PSA service agent PSA, generate PSA ID, यहाँ पर आप click करोगे, यहाँ पर जैसे ही click करोगे, यहाँ पर यह बता रहा है, value ID, value create successfully and registration code, यह आपका registration code हो गया, तो इसे हम save कर लेते हैं, आगे चलके काम लग सकता है, इसलिए आप इसे save कर लो, या फिर आपका mail ID चेक करो, यह बता रहा है कि आपका PSA ID बन चुका है, मतलब यहाँ वाला ID बन चुका है, वो ID कहा मिलेगा, अब यह ID आपको कहा मिलेगा, आपके email ID में मिलेगा, तो चलिए email ID आते हैं, यहाँ पर देख दूरा दिखा रहा है, इमेल में, तो पूरा ID आपको कहां दिखाए देगा, यहीं पर आपको दिखाए देगा, लो, डासबोर में क्लिक करते हैं, UTI सर्वीस, यहाँ पर देखो, यह पूरा का, पूरा ID हो गया, F-A-N-I-C-A-S, यहाँ से लेके, डेस लेके, आपका यह न पर आपको लोगीन करके, यहाँ पर देख सकतो है, यहाँ पर देखेगा, UTI सर्वीस में आओगे, तो परचेस कूपन का अप्सें दिया गया, आप कौन्टेटी डालोगी, कितना पैन आपको बनाना है, यहाँ पर जैसे मैंने बनाया, एक पैन बनाना है, तो एक सो तीन र पासपट आइडी हम अभी लोगीन करते हैं, और आपको एक बैलेंस रेट करके दिखाते हैं, यहाँ पर हम अनकिनो इंडो में खुले हैं, क्योंकि वह वाला वेंडो में, वह वाला ब्रोजर में एक आइडी ओल्डेडी लोगीन था, इसलिए मुझे यहाँ पर यूज करन आइडी जेनरेट होता है, सेम वही आइडी कोपी करना है, यहाँ पर आके कोपी पेस्ट करना, आइडी पासपट इस तरह से आएगा, आपको ओके करना है, इस वाले बॉक्स में आपको टिक करोगे, तो यहाँ पर देखिए यह खुल गया है, और यह रिजिस्टिशन कोड जोगे, जोगे आपका सूट रहा है, वह स्लेट करोगे, जवाब देज दोगे, पनीमेल में आया था, बहु डालोगे, तो चीटिव communications है हम यह पेस्टिशन कोड कर लिए पर जो इडि था वही ए है फैस्ट कर लिए how does this year करें ढाल से अ epic L करोगे имीट में किरें चलिक डाल देते हैं अब करेंगे 낸न कंप्लीट हो गया मतलब का यूटि याइडी पेसे एडी कंप्लीट हो गया रेस्ट्रेशन कंप्लीट यह एक्टीव हो गया जो यूट्या ने ने यह वेपसाइट लॉंच गया है उसका ठीक है अब यहां आप डायरेट लोगिन करोगे तो लोगिन नहीं होगा क्योंकि यहां पर देखो यह इसका लिंक में लास्ट में यह दिया गया है लोग आट तो अभी लोग ऑट पेजमे अभी होआप इसलिए लोगिन पीचों के फिरसे बैर इसल कि लिंगे बैरिट लिंकी में लास्ट में लोगिन होम नहीं लिखकर रहना चाहिए हम यह अपको बैलेन्स लेना होगा नें इसमें आबृoppag विडशम आ दो तरीके एक तो आप contact करोगे तो contact करोगे वह अभी available है कि नहीं आपको balance डाल पाईगा कि नहीं तो वह जंजट छोड़ो अभी इन stand कैसे लोगे मानलो अभी आपको दो pen apply करना है तो यहाँ पर दो pen का balance होना चाहिए तब ना इसका ID कोपी कर लेते हैं और पासपर्ट किया था यह वाला पासपर्ट लोगिन यह लोगिन हो गया अब देखिए आपको यहां पर आपको balance करोगे तो यहां पर देखिए सबसे पहले आप यहां पर जाओगे यूटिया सर्विस में तो यहां purchase coupon का option दिया गया और वही आडी यही आडी आपका यहां सो करता है यहां पर देखिए यह वाला आडी आपका यह वाला आडी आपका यहां ही सो करेगा इस वाले आडी में जहांसे आप NHDL और रिचार्ट का सर्विस का लाव उठा सकते हो यहां पॉन्टेटे जा रहेंगे एक सो तीन देखा रहा है तो एक सो तीन रुपया आपके वालेट में होना चाहिए तब जाके आप purchase कर सकते हो तो चलिए पटापट इसे हम एक सो तीन रुपया रिचार्ट करते हैं एडवनी एक सो तीन या पिर जितना कर सकते हो वह आप पयमेंट करो यह सप्सेश हो चुगा है अब यह थोड़ा यह को बढ़ेन कर दे किरें और पर देख्यों को भीचेस कूपन कैसे करेंगे ऐसे की बता पूर्टनों में आओं और आ Canada डालोगे 103 रुपया 1st breaks पर देखो रिप्रेस हो जाएगा तो इसे परकार से आप नया आड़ी लेगे आभी आप फिलाल पैन अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास पैन पैंड ही है बहुत लोग कंफ्यूज था कि पैन कट अपलाई कहां से करेंगे क्या करेंगे कैसे होगा और साथ में देखिए मैं एक चीज बहुत ही किलियर से समझा देता हूं आप याद रहोगे जब भी आप यह अपर नाम रहेगा यूजराईड आपका पास्पेट रहेगा यहां पर लिंक में जाके लोगीन करने के बाद आपको जेनरेट कॉप्शन मिलता है यहां जैसे घ्रीट इन्रेट हो जाता है जेनरेट होने के बाद फिर से आप मेल चेक करोगे लगबग यह मिनिट या इन स् आइडी बनता है यहां पर देखो आइडी आ गया तो इसके पहले क्या लगेगा मैंने आपको बता है था कि इसके पहले यह लगेगा एफ ए एन आई सी ए एस यह वाला ठीक है यह आप आप complete ID रहेगा और अगर यहां complete ID करेगा तो आपको यहां लोगिन करना है परचेस के उपन में जाओगे तो साइट में आपी सू कर रहा था जैसे वह सो करेगा आप हुहां से लेकि अपना ID activate करोगे मैं वेब साइड में मैं वेब साइड बूले तो यहां पर और स्ट करने के लिए आपको यहां पर लूगिन करके पर चेस में किलिक करना है उम्मीद करता वेडिया पसंद आए तो वीडिए को लाइक करके जाओगे अगर किसी परकार से कोई दिख्कात आ रहा होगा तो यहां पर कॉंटेक्ट नमर दिया गया है वाट्सप या कॉल कर सकते हैं